इस video में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि अगर आपका एक YouTube channel है और अगर आप अपने YouTube channel की किसी playlist को डिलीट करना चाहते हैं तो आप अपने YouTube channel के किसी भी playlist को कैसे डिलीट कर सकते हैं, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए video को स्टार्ट करते हैं। बड़े से पहले गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आप चाहें तो आप अपने चैनल के होम पेज पर भी जाकर playlist को डिलीट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको वाईटी स्टूडियो ऐप से चैनल के playlist को डिलीट करना सिखाऊंगा। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको चले जाना है अपने वाईटी स्टूडियो ऐप में। उसके बाद इस तरीके से आपका वाईटी स्टूडियो ऐप ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स ऊपर आपको यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ playlist पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने अपने चैनल में जितना भी playlist बनाकर रखा होगा वो सारा playlist यहाँ पर आ जाएगा। अब फ्रेंड्स आपको जिस भी playlist को डिलीट करना है उस playlist पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे देखिए मैं यहाँ मैं यहाँ पर एक playlist पर, पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स playlist को डिलीट करने के लिए ऊपर आपको ये पेंसिल का आइकॉन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ delete playlist का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका वो playlist आपके चैनल से डिलीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपने YouTube channel के playlist को डिलीट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है इस video को लाइक करिए और अगर आप मेरे YouTube channel पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।